Dear I C S E class tenth and I S C class twelve two thousand twenty one के पहले वाले बोर्ड एग्जाम में आज मैं विद प्रूफ यह दिखलाऊंगा कि किस तरह से चुटकी बजाते अपने बोर्ड एग्जामिनेशन के रिजल्ट को देख सकेंगे। इसके लिए सबसे पहले C I S E के ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। वहां पर आप राइट कॉर्नर में देखेंगे कि रिजल्ट्स दो हज़ार बीस लिखा हुआ है। यह कुछ दिन पहले ही एक्टिवेट हुआ वह लिंक है जो कि आपको साल भर नहीं दिखता है। एक से दो महीने बाद आपको यह लिंक गायब हो जाएगा। जब आप इस लिंक को क्लिक करते हैं तो एक नए वेब पेज पर पहुंच जाते हैं। यह वेब पेज दिखलाता है कि आप किस तरह से रिजल्ट को देख सकते हैं। देखिए स्क्रीन पर है कि यू I D और इंडेक्स नंबर, यानी दो हज़ार इक्कीस के बोर्ड एग्जामिनेशन के रिजल्ट को देखने के लिए आपके पास यू I D और यूनिक I D होने चाहिए। इसी के साथ जो कैप्चा है आपको सही सही फिल करना होगा। यह बतलाने का मेरा मकसद यही है कि प्रत्येक स्टूडेंट को रिजल्ट देखने के लिए उसके यू I D और इंडेक्स नंबर होने चाहिए। सभी स्कूलों के द्वारा अपने स्टूडेंट को ये प्रोवाइड किए जा रहे हैं। विद इन अ वीक ये सभी स्टूडेंट को मिल जाएंगे, क्योंकि रिजल्ट का पब्लिकेशन अभी डिले है। नेक्स्ट वीक यानी कि ट्वेंटी फोर्थ जुलाई दो हज़ार इक्कीस तक यह क्लियर हो जाएगा कि I C S E class ten दो हज़ार इक्कीस and I S C class twelve दो हज़ार इक्कीस के बोर्ड एग्जामिनेशन के रिजल्ट कब आएंगे। इससे पहले आपको कुछ बातें नहीं पता चलेंगी।
I repeat, result two thousand twenty-one delayed है।
यही मैं टाइम्स now का एक न्यूज आर्टिकल आपको स्क्रीन पर दिखला दे रहा हूं, जो बतला रहा है कि थर्टी फर्स्ट जुलाई दो हज़ार इक्कीस को I C S E class tenth and I S C class twelfth दो हज़ार इक्कीस के बोर्ड एग्जामिनेशन के रिजल्ट आएंगे। यह न्यूज आर्टिकल सोलह जुलाई दो हज़ार इक्कीस को पब्लिश हुआ है। हालांकि इस न्यूज आर्टिकल में ऐसा कुछ नहीं है, इसलिए इस न्यूज आर्टिकल की क्रेडिबिलिटी उतनी अच्छी मेरे विचार से नहीं है। अब मैं थर्ड और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपके लिए बात कर ले रहा हूं कि यदि बोर्ड एग्जामिनेशन दो हज़ार इक्कीस के रिजल्ट से आप नाखुश हुए तो क्या कर सकते हैं। मेरी यह बात बहुत ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि यह मौका सिर्फ आपको एक वीक के लिए ही मिलेगा जब अपने I C S E class tenth and I S C class twelfth के मार्क्स के इंप्रूवमेंट करा सकते हैं, या रिजल्ट पब्लिकेशन के बाद जो कुछ भी गड़बड़ियां स्कूल के द्वारा जाने और अनजाने में हुई होंगी या C I S E के पोर्टल पर कोई भी ह्यूमन एरर हुए होंगे, ये करेक्ट कर लिए जाएंगे। इसके लिए आपको स्कूलों से कांटेक्ट करना होगा। स्कूलों के पास एक फॉर्म होगा, उसमें आपको सारे डिटेल भरने होंगे, student name, U I D, index number और सब्जेक्ट के रेफरेंस के साथ कितने मार्क्स का आप एक्सपेक्टेशन कर रहे थे और कितने मार्क्स आपको चाहिए, और ये मार्क्स चाहिए तो इसके सपोर्ट में आपके पास कौन कौन से डॉक्यूमेंट है। For example I S C class twelve two thousand twenty one के स्टूडेंट के लिए उनके I S C class eleventh के जो प्रोग्रेस रिपोर्ट रिजल्ट है और क्लास ट्वेल्थ के ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में जितने भी एग्जामिनेशन हुए उनमें से बेस्ट एवर एग्जामिनेशन में बेस्ट एवर थ्री सब्जेक्ट के मार्क्स और इंग्लिश के मार्क्स को कंसीडर करते हुए ये रिजल्ट तैयार किए गए हैं। इस बात को याद रखना है कि आपको अपने progress report I C S E class tenth के लिए, क्लास नाइन्थ फाइनल टर्म के जो भी रिजल्ट हैं और क्लास टेंथ के ऑनलाइन और ऑफलाइन मोड में जो कोई भी एग्जामिनेशन हुए और जिस एग्जामिनेशन में आपने सबसे बेस्ट मार्क्स प्राप्त किया उसमें से तीन बेस्ट सब्जेक्ट इंक्लूडिंग इंग्लिश होने चाहिए, तब जाके आप अपने सही मार्क्स के लिए क्लेम कर सकते हैं। और यदि इस क्लेम पर आपके स्कूल के subject teacher concerned, class teacher या फिर प्रिंसिपल ने सहमति जता के सी I S E को वो डेटा भेज दिया तो आपके सौ परसेंट मार्क्स इंप्रूवमेंट होंगे और किसी तरह के मार्क्स इंप्रूवमेंट वाले एग्जामिनेशन दो हज़ार इक्कीस में नहीं बैठने पड़ेंगे जो सितंबर के मंथ में है। तो इतनी इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण जानकारी जो मैंने आपको सबसे पहले दी है कि आप बोर्ड रिजल्ट के निकलने के विदिन एक वीक अपने मार्क्स का करेक्शन करवा सकते हैं। थम्स अप बनता ही है। इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करने और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें, क्योंकि मैं इसी तरह के इंपॉर्टेंट और आपके काम के लिए एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन लाता रहता हूं। All the best for your best result.